Welcome to my channel, आज मैं आपको होमियोपैथी जो मैडिसिन आप सभी अवगत होंगे, आप सभी जानते होंगे कि होमियोपैथ कितना ही कारगार है हर बीमारी से लड़ने में और होमियोपैथ का आज कल चलंग बहुत ही ज़्यादा बढ़ रहा है, आने वाले दिनों में काफी हच से ज कोटी मोटी जो प्रात में कुछ आ रहे हो हों यो पैतिक की मैडिसिन से ठीक कर सकते हो ऐसा नहीं है कि अगर आपको बीग प्रॉब्लम का साहमना करना पड़ रहा है तो आप डॉक्टर से आप दिखा सकते हो लेकिन आप छोटी मोटी चीजे जो छोटी मोटी बीमारी होना अपच्छ हो जाना इन सब समस्याओं के लेकर आप होस्पीटल के चक्कर ना कातो इसलिए मैं कुछ होमियोपैतिक की मैडिसिन आपको दिखाऊंगी पताऊंगी कैसे लेना है क्या है यह देख रहे हैं जैसा कि नाम नक्स बोमी का इसका नाम है तो इसका क्या करना है इस दवा को आप किसी भी होमियोपैतिक रिनी क्या होमियोपैतिक की जो दुकान होती है वहाँ से आप इसे खरेट सकते हो ठीक है तो यह देखिए कि इसकी प्राइस है 80 रुपीस आपको 80 रुपिस में होमेपर्थी की सौप में मिल जाएगी और इसके क्या सीम्टम है कि सिम्टम में आप इसे यूज़ कर सकते हो तो चलिए मैं आपको ये बताते हूं सबसे पहले आप खाना खा लेते हो जैसे आपको पेट की समस्या है आपको काफी ज्यादा अपच की समस रлекती डकार आना पेट में गयाज बनना और भुमयटिंग भी साथ में आने लगे तो इस को ठीक करने के लिए आप इस दवा का यूज सकते हैं आप इस तक आप यूज करेंगे तो आपको तुरंध के आराम मीलेगी जालिए मैं बताती हूं च्थे पानी साथ अलग खाने को थी लेखिन के गयास की प्रॉब्लम से रिलेटर है तो आप अपने जीप पर दो भींडी से डाल ले और जब आप दवा खाते हैं तो पांच मिनट तक लगबग आप मुह बंद करके ही रखे हैं मतलब आप मुह कोलेंगे उस समय आप बोले नहीं कुछ खाये नहीं कुछ पीए नहीं पांस मिनट के बाद आप पानी पिशकते हैं जब भी आपकी चीह हों में प्राति की मैडिसिन कहते हो तो आपको जब उस टाइम आप लेते हो तो उस टाइम आपको मुह बंद करके रखना पड़ता है तो जैसे आपने रात को ज़्याधा आपको अपच हो गई है तो उसे आप ठीक करने के लिए नकस ले सकते हो आप जैसे रात को बोजन खाए और वो अपच हो गई तो उसके ठीक करने के लिए आप इस नक्स दावा का यूज़ कर से I hope आपको वीडियो काफी पसंद आगए Thank you for watching